हाय गाइस, तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यूट्यूब के बहुत ही कमाल के ज़बरदस्त नए अपडेट्स जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो चलो फिर वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो पहला अपडेट है वो है pinch to zoom का। तो अब अगर आप लोग जो है यूट्यूब एप्लीकेशन पे किसी वीडियो को देखते हो तो उस वीडियो को देखते समय आप उस वीडियो को 8x time zoom कर सकते हो। जैसे कि मैं इस वीडियो को देख रहा हूँ तो इस वीडियो को मैं 8x time zoom कर सकता हूँ और जूम करने के बाद इस वीडियो को आप जो है दाएं बाएं या ऊपर नीचे किसी भी साइड में कर सकते हो। आपको वीडियो का जो मेन पोर्शन देखना है या फिर कोई भी पोर्शन देखना है तो उस जगह पे आप जो है अपनी वीडियो को जूम करके फोकस कर सकते हो और ऐसे में आप जो है उस वीडियो का वही पार्ट आसानी से देख सकते हो, जो कि यहाँ पे काफ़ी अच्छा अपडेट किया है यूट्यूब ने। दूसरा अपडेट है प्रीसाइज सीकिंग का। तो इसमें क्या होगा कि जब भी आप लोग जो है यूट्यूब के ऊपर किसी वीडियो को देख रहे होगे तो उस वीडियो को देखते समय जो नीचे टाइमलाइन आती है जहाँ पे आपको यह दिखाया जाता है कि अभी आपने इस वीडियो को इतना देख लिया है, तो उसी टाइमलाइन पर अगर आप प्रेस करके वीडियो को आगे या पीछे करोगे तो जिस भी टाइम पे आप जो है वीडियो को ले जाओगे तो उस टाइम पे उस वीडियो के अंदर क्या है वो आपको ऊपर थंबनेल में देखने को मिलेगा। जैसे कि मैं इस वीडियो को आगे कर रहा हूँ तो जिस भी टाइम पे मैं इसको ले जा रहा हूँ तो उस टाइम पे उस वीडियो के अंदर क्या है वो ऊपर जो है थंबनेल के रूप में मुझे इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो ऐसे में कोई व्यूअर ये पता कर सकता है कि किसी वीडियो के अंदर किस टाइम पे क्या क्या चीज़ें हैं। तो इससे क्या है, जो व्यूअर है ना उसका इंटरेस्ट आपकी वीडियो के लिए बढ़ सकता है और किसी किसी को नुकसान भी हो सकता है, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ फ़ायदा ही होगा। इसके बाद जो तीसरा अपडेट है वो है ambient mode का। तो इसमें क्या होने वाला है कि अगर आप जो है किसी वीडियो को देख रहे होगे तो उस वीडियो को देखते समय अगर आप ऊपर सेटिंग पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ambient mode का एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसे अगर आप जो है प्रेस करके ऑन कर देते हो तो इससे पता क्या होगा, आपकी वीडियो में जादू हो जाएगा। जादू कैसा होगा कि अगर आप जो भी वीडियो देख रहे होगे तो जैसे आप ambient mode ऑन करोगे ना तो आपकी वीडियो में ऊपर और नीचे आपको जो है एक लाइटनिंग वाला ग्लो देखने को मिलेगा। थोड़ा सा मतलब ब्लर टाइप का, शेडो टाइप का जो ग्लो होता है ना वो देखने को मिलेगा ऊपर और नीचे साइड में। अब ये कलर्स जो है वो आपकी वीडियो से पिक करेगा, जो भी आपकी वीडियो में कलर्स होंगे उसी का आपको जो है लाइटनिंग शेडो ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ डाल देगा, जिससे आपका जो है वीडियो देखने का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा हो जाएगा। अब ये जो ambient mode है ना वो आपका जो है तभी काम करेगा जब आपने जो है अपने यूट्यूब एप्लीकेशन के अंदर ब्लैक थीम को इनेबल कर रखा होगा या फिर जिसे हम डार्क मोड बोलते हैं उसको अगर इनेबल कर रखा होगा तभी आप जो है ये ambient mode का मज़ा ले पाओगे। चौथा अपडेट है डार्क मोड का। तो यूट्यूब का जो डार्क मोड था वो और भी ज़्यादा डार्क हो गया है, क्योंकि यूट्यूब का ऐसा कहना है कि पहले जो उनका डार्क मोड हुआ करता था वो इतना ज़्यादा डार्क नहीं था, बट अभी यूट्यूब ने उसे पूरी तरीके से डार्क कर दिया है, जिसकी वजह से जिनके पास भी एमोलेड डिस्प्ले वाला फ़ोन है उनकी बैटरी जो है और भी बचेगी, क्योंकि उनको जो है प्योर डार्क यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यूट्यूब का जो डार्क मोड है और भी ज़्यादा डार्क हो गया है। पांचवा अपडेट है looks and feel को लेकर। तो अब आपको जो है यूट्यूब एप्लीकेशन का बिल्कुल ही नया लुक देखने को मिलने वाला है, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होगा। अब यहाँ पे अगर आप जो है इसके अंदर देखोगे तो आपको मल्टीपल नई चीज़ें देखने को मिलेंगी। सबसे पहली चीज़ कि आपको जितने भी वीडियो के थंबनेल होंगे वो सारे के सारे राउंड शेप में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप जो है प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे भी जितने वीडियो होंगी उनके भी थंबनेल आपको राउंड शेप में देखने को मिलेंगे। अगर आप जो है किसी का प्लेलिस्ट खोलोगे तो प्लेलिस्ट में जो मेन उनकी वीडियो का थंबनेल होगा ना वो आपको इस तरीके से हाईलाइटेड देखने को मिलेगा, जो कि देखने में यहाँ पे यार काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से आपको कुछ नया लुक देखने को मिलेगा। इसके अलावा जितने भी यूट्यूब के बटन्स होंगे, चाहे वो ज्वाइन का बटन हो, सब्सक्राइब का बटन हो, लाइक डिसलाइक का बटन हो, उन सभी को जो है इन लोगों ने राउंड शेप में कर दिया है। अब राउंड शेप में होने की वजह से ये जो है आपको हर जगह पे दिखाई देंगे और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा जो है अट्रैक्टिव से लग रहे हैं। इसके अलावा आप जो आप कम्युनिटी पोस्ट करोगे उसके ऊपर भी आपका जो सब्सक्राइब बटन है वो देखने को मिलेगा, जिससे कोई व्यूअर आपके पोस्ट को देखते समय आपके चैनल को सब्सक्राइब वहीं से कर सकता है। इसके अलावा सर्चेस के अंदर भी आपके चैनल का जो है सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा और किसी के चैनल पर अगर आप जाओगे तो वहाँ पर भी आपको राउंड शेप में ये सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो आपका ज्वाइन बटन होता है ना, वो सब्सक्राइब बटन के साथ आपके होम पेज पे देखने को मिलेगा, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो कोई अगर आपके चैनल को ज्वाइन करना चाहे तो ज्वाइन कर सकता है, सब्सक्राइब करना चाहे तो सब्सक्राइब कर सकता है। इसके बाद गाइस अगर आप किसी की वीडियो देख रहे होगे ना, तो वीडियो देखते समय अगर आप देखोगे तो उसके नीचे वाले सेक्शन में आपको जो लाइक डिसलाइक का ऑप्शन होता है, सुपर thanks का ऑप्शन होता है, ये आपको जो है राउंड शेप में देखने को मिलेगा और इसका जो लुक है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा कर दिया है, जो कि अब आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो गाइस यहाँ पे looks and feel के मामले में यूट्यूब का जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर दिया गया है। और साथ ही अब अगर आप जो है वीडियो वगैरह देखोगे तो आपका जो डाटा है वो कम खर्चा होगा और आपका वीडियो देखने का जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ रहने वाला है। आपकी वीडियो बहुत ही आराम से प्ले होगी और आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है वीडियो को देखते समय। इसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है और आपको भी उतनी ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो अब अगर आप लोग जो है अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपनी किसी वीडियो का लिंक डालते हो या फिर किसी भी दूसरी वीडियो का लिंक डालते हो तो वो आपको जो है अब बिल्कुल ही अलग तरीके से देखने को मिलेगी। जैसे मैंने अपने इस वीडियो में अपने दूसरे वीडियो के लिंक डाले हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो लिंक का फॉर्मेट है वो चेंज हो गया है। यहाँ पे आपको सबसे आगे यूट्यूब का छोटा सा लोगो देखने को मिलेगा और जो भी वीडियो का आप लिंक डालोगे ना तो उस वीडियो का जो भी टाइटल होगा वो ऑटोमेटिकली इस छोटे से लोगो के सामने अपने आप आ जाएगा। तो आपका जो लिंक होगा वीडियो का वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। इसी तरीके से अगर आप जो है अपने प्लेलिस्ट का लिंक डालते हो तो जब भी आप अपनी प्लेलिस्ट का लिंक डालोगे तो वो जो लिंक है उसका नाम चेंज करके जो भी आपकी प्लेलिस्ट का नाम होगा वो नाम जो है आपका यूट्यूब लोगों के साथ यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसी तरीके से अगर आप जो है चैनल का लिंक डालते हो तो चैनल के लिंक में क्या होगा कि छोटा सा लोगो देखने को मिलेगा यूट्यूब का और साथ में जो भी चैनल का नाम होगा वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा है। तो गाइस इस तरीके से आप जो है आपके यूट्यूब के सारे लिंक्स इस तरीके से देखने को मिलेंगे। जो एक्सटर्नल लिंक्स है वो अभी वैसे ही देखने को मिलते रहेंगे, लेकिन यूट्यूब के जितने भी अंदर वाले लिंक्स हैं वो आपको इस तरीके से देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आप जो है वीडियो का लिंक, प्लेलिस्ट का लिंक और चैनल का लिंक, ये तीनों ही अभी आप जो है इस फॉर्मेट में देख पाओगे। तो गाइस ये अपडेट आपको कैसी लगी और जितना भी मैंने अपडेट बताई आपको वो सारी अपडेट काफ़ी अच्छी है। तो I hope guys कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।